दोस्तों, आज की वीडियो थोड़े से यूनिक टॉपिक पर है और यहाँ पर डिविडेंड से रिलेटेड सारा कुछ इस वीडियो में शेयर होने वाला है। साल में किस प्रकार आप 12 बार हर महीने डिविडेंड को एंजॉय कर सकते हैं, वो क्या स्ट्रेटजी है, किस तरीके से डिविडेंड स्टॉक से एक बढ़िया पैसिव इनकम जनरेट की जा सकती है, कौन से 12 ऐसे स्टॉक्स मैं आपको बताऊंगा जो डिविडेंड तो साथ में दे ही आ, देंगे ही, लेकिन एक ग्रोथ फॉर्मेट में भी आपको रिटर्न निकाल करके देते हुए नजर आ सकते हैं। देखिएगा, डिविडेंड के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने के लिए एक मुख्य तौर पर एक दिक्कत रहती है कि जो डिविडेंड वाले स्टॉक है वो सिर्फ डिविडेंड देते हैं, रिटर्न निकाल करके नहीं देते। लेकिन मैं ऐसी स्ट्रेटजी आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि आप डिविडेंड इनकम पर अपनी ज़िंदगी व्यतीत कर सकते हैं, डिविडेंड इनकम से ही आप जो है अपने घर के खर्चे चला सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ डिविडेंड इनकम ही आपके सारे खर्च उठाने के लिए काबिल है और आप साल में 12 बार डिविडेंड का एंजॉय ले सकते हैं, यानी कि हर महीने महीने की महीने आपके खाते में एक बढ़िया डिविडेंड आता हुआ नजर आएगा। अब चाहे मैं हूँ, चाहे आप हो, चाहे वॉरेन बफेट हो, चाहे भारतीय सरकार हो, कोई भी हो, सभी को डिविडेंड इनकम बहुत जरूर जो है बहुत अच्छी लगती है और बड़ी ही जो है इंपॉर्टेंट जो है डिविडेंड इनकम मानी जाती है। अब हर सेकंड वॉरेन बफेट 118 डॉलर कमाते हैं डिविडेंड के रूप में, हर मिनट जो है लगभग 7000 डॉलर कमाते हैं, हर घंटे लगभग चार लाख तीन हज़ार डॉलर कमाते हैं, हर दिन लगभग जो है छियानवे लाख डॉलर वो डिविडेंड के रूप में कमाते हैं। तो किस प्रकार की ये जो है स्ट्रेटजी इन्होंने यूज़ की है उसका बिल्कुल आपको पता लगता हुआ नजर आएगा। पीएसयू स्टॉक्स की बात अगर की जाए तो पीएसयू स्टॉक्स क्यों इतना डिविडेंड निकाल करके देते हैं उसका भी एक मुख्य कारण है। देखिएगा, पीएसयू स्टॉक्स में ज़्यादातर हिस्सेदारी सरकार की होती है और सरकार को जो भी कमाया है पीएसयू कंपनी ने उसका फ़ायदा हमेशा अपने खर्चे के लिए चाहिए, तो वो खर्चा उनको डिविडेंड के रूप में मिलता है, क्योंकि ज़्यादातर स्टॉक्स की होल्डर सरकार ही होती है, तो डिविडेंड की इनकम जो है ना चाहते हुए भी यहाँ पर जो है सरकारी खाते में आ जाती है और उसी डिविडेंड इनकम से देश के फिर खर्चे चलाए जाते हैं। ये डिविडेंड इनकम किस प्रकार आपका फ़ायदा कर सकती है उसका एक एग्जांपल मैं आपको देना चाहूँगा। 2009 में किसी ने टीसीएस के 10 स्टॉक्स अगर खरीदे होते तो वहाँ पर एक सौ तीस रुपये का एक स्टॉक था, तेरह सौ रुपये की मोटे मोटे उसकी इन्वेस्टमेंट होती है। उस समय जो है दस प्रतिशत के आसपास की डिविडेंड यील्ड टीसीएस निकाल करके देता था, यानी कि दस स्टॉक खरीदे हैं, अराउंड जो है एक सौ तीस रुपये का स्टॉक है और तेरह रुपये के आसपास का डिविडेंड कंपनी बांटती थी, यानी कि जो है अराउंड तेरह रुपये के आसपास का 2009 में उनको डिविडेंड मिलता था। अब 2022 की बात की जाए तो 20 स्टॉक टीसीएस के हो जाते, 2018-19 में एक जो वन इस वन का बोनस मिला था, उसके बाद वो 10 शेयर बढ़ करके 20 शेयर हो जाते। यहाँ पर स्टॉक की कीमत फिलहाल कितनी है, अराउंड यहाँ पर जो है लगभग लगभग स्टॉक की कीमत फिलहाल 3000 से 4000 के बीच में भी जाती हुई नजर आई थी, फिलहाल 3000 है। तो वो जो पैसा उसने लगाया था वो बढ़ करके बहुत बढ़िया हो गया और यहाँ पर अराउंड तेईस सौ इक्यासी रुपये के आसपास का उसने रिटर्न भी कमा लिया। ये लगभग उसका जो है बारह तेरह सालों में तेईस गुना पैसा हुआ है, ये जो है रिटर्न आया है और अब Dividend यील्ड रही है 2.2 परसेंट के आसपास की, अराउंड उसको तेरह सौ साठ रुपये के आसपास का Dividend प्राप्त होता है पर ईयर। 20 स्टॉक्स पर 20 स्टॉक्स पर उसको तेरह सौ साठ रुपये के आसपास का Dividend मिलता है, यानी कि पर शेयर पर साठ सत्तर रुपये के आसपास का Dividend ये बनता है। और ये इस तरीके का Dividend टीसीएस जो है हर साल जो है इन्वेस्टर्स को देती है। तो देखिएगा उसने तेरह सौ रुपये ही लगाए थे, तेरह सौ रुपये ही लगाए थे और हर साल तेरह सौ साठ का तो उसको Dividend ही मिल रहा है और साथ ही साथ उसके तेरह सौ रुपये आज जो है बढ़कर के बासठ हज़ार भी हो चुके हैं। सो यहाँ पर ये इन्वेस्टमेंट की ताकत होती है। और साथ ही साथ अब किस तरीके से आपको ये कंपनीज फाइंड आउट करनी है, मैं बारह कंपनीज ऐसी बताऊंगा, हर महीने महीने के महीने आपको Dividend वहां से मिलता हुआ नजर आएगा और साथ ही साथ आपको एक बढ़िया कैपिटल एप्रिसिएशन इस प्रकार का देखने को मिलेगा। और जो ये दिक्कत आती है Dividend stocks के साथ कि Dividend स्टॉक्स सिर्फ Dividend ही देते चले जाते हैं, वो रिटर्न निकाल करके नहीं देते हैं। तो ये सारी की सारी दिक्कत इस वीडियो में ख़त्म होने वाली है। आज के बाद आपको जो है Dividend भी मिलेगा, Dividend स्टॉक से जो है इनकम भी मिलेगी और साथ ही साथ कैपिटल एप्रिसिएशन भी मिलता हुआ नजर आएगा। और एक अगर आप डिजायर्ड मनी जो है किसी भी स्टॉक में लगाना चाहते हैं तो आप अपने एनुअल एक्सपेंसेस यानी कि बिल्कुल रिटायरमेंट लेकर के उन स्टॉक्स में निवेश करके आप अपना आजीविका का खर्चा भी चलाते हुए नजर आ सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ वो तरीका क्या है। देखिएगा, जो भी आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट है उसको आप जो है अपने एनुअल एक्सपेंसेस से और Dividend यील्ड से डिवाइड कर दीजिए, कितना पैसा आपको लगाना है वो पता लग जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक और जो है एग्जांपल की मदद से समझाता हूँ। मान लीजिए आपका खर्चा है पाँच हज़ार डॉलर महीने का या पाँच हज़ार रुपये आप जो है मान करके चलिएगा, ये जो है दस हज़ार भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, आपका अलग अलग खर्चा हो सकता है, वो हर किसी की अपनी नीड है। तो उसको बारह से डिवाइड करें, मान लीजिए साल में आपका ये खर्चा चाहिए होता है आपको, इस खर्चा ये खर्चा अगर आपको मिल जाए तो आपकी जो है आजीविका आसा, आसानी से चल जाएगी। तो आपने अब जो मैं बारह स्टॉक्स बताऊंगा उनकी जो Dividend यील्ड है उनका एवरेज निकाल करके यहाँ पर पुट कर देना है और जो आपका खर्चा है उससे डिवाइड कर देना है। यहाँ पर आपका जो रिजल्टेंट अमाउंट निकल करके आएगा वो अमाउंट आपने जो है उसका लमसम अमाउंट के आसपास का इन्वेस्ट करना है और हर महीने जो Dividend मिलेगा वो Dividend इनकम ही आपको जो है एक बढ़िया आजीविका आपकी चला सकती है और यहाँ पर साथ ही साथ आपका कैपिटल एप्रिसिएशन जो होगा वो होता चला जाएगा, लेकिन आप Dividend से अपनी ज़िंदगी बढ़िया तरीके से जी सकते हैं। चलिए अब बात करेंगे उन 12 स्टॉक्स के बारे में जो हर महीने आपको Dividend निकाल करके देते हैं और साल में 12 बार किस प्रकार आप Dividend हासिल कर सकते हैं वो तरीका मैं आपको बता देता हूँ। Dividend भी मिलेगा, ग्रोथ भी मिलेगी, सब कुछ वहाँ पर आपको मिलता हुआ नजर आएगा। चलिए आशा करता हूँ यहाँ तक वीडियो आपको पसंद आई होगी और आगे और भी ज़्यादा पसंद आने वाली है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब यहाँ पर इनमें से कुछ ऐसे स्टॉक्स होंगे जो लगभग चार से पाँच बार Dividend पे करते हैं, तो कोई ऐसा महीना रहेगा जहां पर आपको लगभग तीन से चार स्टॉक्स वाले Dividend मिलते हुए नजर आएंगे और कोई ऐसा महीना रहेगा जहां पर आपको मात्र एक या दो स्टॉक से ही Dividend मिलेगा, यानी कि Dividend के रूप में आपको इस पोर्टफोलियो से तसल्ली हो जाएगी। सबसे पहला स्टॉक इस लिस्ट में है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज लिमिटेड। आप देखिएगा, पहली बात तो ये है कि ये नॉमिनल वैल्यूएशंस पर ट्रेड कर रहा है। लगभग 4000 का स्टॉक आपको 3300 में मिलता हुआ नजर आ रहा है। देश की सबसे बड़ी IT sector की कंपनी है, कंसिस्टेंट फॉर्मेट में ग्रोथ लेकर के आती है। और बात करें अगर डिविडेंड की, तो डिविडेंड तो इतना देती है कि शायद आपके पास रखने के लिए जगह कम पड़ जाएगी। अब आप डिविडेंड देखेंगे तो 2023 में ही दो महीने हुए हैं, दो बार तो डिविडेंड मिल ही चुका है। जनवरी में यहाँ पर जो है 16 जनवरी को डिविडेंड मिला, 2022 में चले जाते हैं, फिर यहाँ पर जो है जनवरी में डिविडेंड मिला, 2021 में चले जाते हैं, यहाँ पर भी आपको जनवरी में जो है डिविडेंड मिला और यहाँ पर लगभग 4-5 बार आपको डिविडेंड मिलेगा, जनवरी में, मई में, जून में, जुलाई में, अक्टूबर में। इस तरीके से आपको जो है शानदार डिविडेंड इस स्टॉक से मिलता हुआ नजर आएगा। दूसरा स्टॉक इस लिस्ट में है आर ई सी लिमिटेड, एक सौ बारह रुपये के आसपास का शेयर है। ऑल ओवर सेल्स ग्रोथ भी अच्छी है, प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छी है और फिलहाल इस जो है वित्तीय वर्ष में तो रिटर्न भी बढ़िया बना करके दिए हैं। वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा नॉमिनल है। यहाँ पर जो है ओवरऑल अगर इसके डिविडेंड की हिस्ट्री आप देखने की कोशिश करोगे तो कॉर्पोरेट एक्शंस में आपने जाना है और भारी भरकम डिविडेंड्स को देखना है। तो 2022 में आपको जो है 3 बार डिविडेंड मिला, फरवरी में, जुलाई में, यहाँ पर जो है नवंबर में। अब जुलाई में मिलेगा टीसीएस से भी, तो यहाँ पर जुलाई के महीने में 2 डिविडेंड हो गए। और ऐसा ही करते करते आपको ऐसा हो सकता है कि किसी महीने 4-5 कंपनी से इकट्ठा डिविडेंड मिल जाए, या फिर ऐसा भी कोई महीना रह सकता है कि किसी एक या दो कंपनी का ही डिविडेंड आपके खाते में आता हुआ नजर आए। ऑल ओवर जो है कॉर्पोरेट एक्शंस में आप जाएंगे तो आपको बोनस भी मिलते हुए अच्छे नजर आएंगे। अभी 2022 में वन इस टू थ्री का बोनस दिया है, इससे पहले 2016 में वन इस टू वन का बोनस दिया था और फर्दर दो तीन, अ, जो है वर्षों में आगे भी आपको इस तरीके के कॉर्पोरेट एक्शंस मिलते हुए नजर आएंगे। तीसरा शेयर है कॉल इंडिया लिमिटेड, दो सौ सोलह रुपये के आसपास का भाव, रिटर्न देने में फिलहाल उस्ताद बना बैठा है। 4 के आसपास का प्राइस टू अर्निंग रेशियो, Dividend देता है भर भर कर, बाल्टी भर के डिविडेंड निकाल करके देता है। यहाँ पर ऑल ओवर जो है लगभग 9.38% के आसपास की डिविडेंड यील्ड है। जब ये 125-30 पर ट्रेड कर रहा था तो ये 17-18% की डिविडेंड यील्ड हो गई थी, यानी कि डिविडेंड उस समय भी देना नहीं छोड़ा था। और 17-18% की डिविडेंड यील्ड पता है कितनी होती है? ये, अ, जो है ऑल ओवर एफडी से 2-3 गुना ज़्यादा होती है। कॉर्पोरेट एक्शन में आपने जाना है, डिविडेंड की हिस्ट्री निकाल करके देखनी है। ऑल ओवर जो है आपको 2022 में 3-4 बार डिविडेंड मिला, 2021 में भी 2-3 बार डिविडेंड मिला, मार्च के महीने में। इस तरीके से आपको जो है बढ़िया डिविडेंड ये कंपनी बना करके देती हुई नज़र आ सकती है। चौथा स्टॉक है H B, S B I life insurance company. अब लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर की ज़बरदस्त कंपनी है, जानी मानी कंपनी है, ऑल ओवर परफॉर्मेंस वाइज भी एक काफ़ी काफ़ी दिग्गज खिलाड़ी आपको ये दिखाई देता है। वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से ऑल ओवर सेक्टर से अगर कंपेयर किया जाए तो सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस तो देता ही है, लेकिन ऑल ओवर जो है ठीक ठाक सी वैल्यूएशन जो कि सेक्टोरियल वैल्यूएशन के आसपास ही है, उस वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहा है। लगातार परफॉर्मेंस के मामले में जो है ऑल ओवर सेक्टर में लीडिंग पोजीशन पर जो है बना रहता है। और यहाँ पर जो है Dividend की अगर बात की जाए तो Dividend भी आपको जो है बना करके देता है। मार्च के महीने में जो है फ़िलहाल 2022 में Dividend मिल चुका है। 2021 की बात की जाए अप्रैल के महीने में आपको Dividend मिला, फिर अप्रैल के महीने में एक बार और Dividend मिला, यानी कि अप्रैल के महीने में ही एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस कंपनी से आपको Dividend मिलता हुआ नज़र आता है। नेक्स्ट स्टॉक है आईटीसी लिमिटेड। अब रिटर्न देने में ये भी जो है पिछले जो है कुछ वर्षों से तो परों को खोल करके उड़ रहा है, पूरी उड़ान आसमान में भरता हुआ नज़र आ रहा है आईटीसी, लेकिन Dividend के मामले में ये कभी भी कम नहीं रहा। जब इसने रिटर्न नहीं दिए तब भी इसने बाल्टी भर भर कर Dividend दिया, अभी रिटर्न देने लगा है अब भी बाल्टी भर भर कर Dividend दे रहा है। यहाँ पर आप जो है देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर जो है ऑल ओवर एक तो Dividend अभी अनाउंस हुआ है, यहाँ पर 2016 में बोनस शेयर्स भी मिले थे, तो 2023 का पहला Dividend आ चुका है। 2022 में भी जो है दो Dividend दे चुका था, 2021 में भी इसी तरीके का सिनेरियो था, 2010 में भी Dividend दिया। और यहाँ पर फ़िलहाल तो रेट बढ़ जाने के कारण इसकी Dividend यील्ड आपको लगभग थ्री परसेंट की दिखाई दे रही है, लेकिन ये Dividend यील्ड मैंने सिक्स परसेंट की भी देखी है। अब यहाँ पर शेयर प्राइस बढ़ चुका है तो Dividend यील्ड घटते क्रम में नजर आई है, वरना इसकी Dividend यील्ड पाँच प्रतिशत से भी ऊपर की रहती थी। और ऑल ओवर रिटर्न देने में भी फिलहाल तो किसी को पीछे नहीं छोड़ रहा है। ऑल ओवर जो है निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स को अगर कोई शेयर बीट कर पाया है तो वो आईटीसी ही है निफ्टी के अंदर, निफ्टी फिफ्टी के अंदर, और कोई शेयर जो है इंडेक्स को भी बीट नहीं कर पाया। यहाँ पर हिंदुस्तान यूनिलीवर रिटर्न देने के मामले में ये भी उस्ताद है, और रिटर्न देने के बाद अगर Dividend की बात की जाए तो Dividend में भी आपको उस्ताद दिखाई देगा। यहाँ पर भी आपको कंसिस्टेंट तरीके से जो है एक महीने के बाद अगले महीने, फिर अगले महीने के बाद अगले महीने, इस तरीके से Dividend मिलता हुआ नजर आएगा। 2022 में भी जून में जो है Dividend मिला, फिर यहाँ पर जो है जून में 2021 में Dividend मिला, और अभी जून 2023 में भी Dividend मिलेगा, और साथ ही साथ एक महीने और आपको Dividend मिलता हुआ नजर आएगा। यानी कि ऐसे स्टॉक हैं आपके महीने का खर्चा इजीली उठा लेंगे अगर Dividend की इन्वेस्टिंग करते हो। और कोई तो ऐसा महीना रहेगा कि चार पांच कंपनीज के इकट्ठे Dividend आपके खाते में आ जाएंगे, तो उस समय आप जो है बेसिकली सोचते हुए नजर आएंगे कि ये कौन सी कंपनी ने Dividend दिया है, फिर ये कौन सी कंपनी ने Dividend दिया है। ये आपको जो है स्टेटमेंट निकलवा करके देखनी पड़ेगी। यहाँ पर इस तरीके की भी सिचुएशन क्रिएट होती हुई नजर आएगी। उससे नेक्स्ट स्टॉक है एल टी I Mindtree. अब ये भी यहाँ पर रिटर्न देने में भी उस्ताद है, लेकिन हम बात कर रहे हैं Dividend की, तो Dividend भी आपको जो है जुलाई से नेक्स्ट महीने वाला जो महीना होता है वहाँ पर एल टी I Mindtree का मिलता हुआ नज़र आता है। साथ ही साथ दो तीन चार बार और भी Dividend देता है, यानी कि ये कंपनी भी आपको तीन से चार बार वर्ष में Dividend बना करके देती है, और कम से कम कम से कम थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट की सी भी बना करके देगी। तो रिटर्न तो मिलेगा ही मिलेगा, डिविडेंड भी साथ में मिलता हुआ नजर आएगा और डिविडेंड इन्वेस्टिंग के लिए ज़बरदस्त स्टॉक है। मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड यहाँ पर ऑटोमोबाइल सेक्टर की मार्केट लीडिंग कंपनी है। फिलहाल के टारगेट ग्यारह बारह हज़ार के दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ से अराउंड जो है thirty four thirty five percent के रिटर्न के भी एक्सपेक्टेशंस है और डिविडेंड भी जो है जो है बराबरी के साथ एक निवेशक को बना करके देती है। यहाँ पर कॉर्पोरेट एक्शंस में अगर आप जाएंगे तो डिविडेंड देखेंगे तो यहाँ पर 2022 में अगस्त में मिला, 2021 में अगस्त में मिला, 2020 में अगस्त में मिला। हर महीने के अगस्त जो है हर साल के अगस्त महीने में मारुति सुजुकी से आपको डिविडेंड प्राप्त हो जाएगा, जिसका जो है यूसेज आप किसी भी तरीके से करते हुए नज़र आ सकते हैं। इससे नेक्स्ट स्टॉक है Polyplex corporation of India limited. अब ये भी जो है साल में पाँच बार डिविडेंड देती है, तो यहाँ पर साल में पाँच बार डिविडेंड देने वाली कंपनीज बहुत सारी इकट्ठी हो गई हैं, तो इसीलिए मैंने कहा है किसी महीने चार से पाँच बार डिविडेंड मिलेगा, किसी महीने हो सकता है एक से दो बार डिविडेंड मिले। तो यहाँ पर ऑल ओवर ये चीज़ें आप लोगों को अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर लेनी है। पॉलीप्लेक्स कॉर्पोरेशन ने भी जो है लास्ट थ्री ईयर्स से 45 परसेंट की सी से रिटर्न बना करके दिया है। ये सी अपने आप में बेहद अट्रैक्टिव सी मानी जाती है। H C L technology next stock है जो कि अगेन डिविडेंड जो है देने की मशीन है और रिटर्न भी जो है 22-25 प्रतिशत की सी से दे करके जो है कंसिस्टेंट तरीके से देने की मशीन है। तो ऑल ओवर ये भी एक जो है काफ़ी काफ़ी हेल्दी शेयर जो है ऑल ओवर मार्केट का जाना जाता है। यहाँ पर नेक्स्ट स्टॉक है मैरिको लिमिटेड, इससे नेक्स्ट स्टॉक है नेस्ले इंडिया लिमिटेड। ये दिसंबर के डिविडेंड के लिए हमने जो है नेस्ले इंडिया को लिया है। सो ऑल ओवर ये जो 12 स्टॉक हैं साल के हर महीने आपको दो तीन चार बार डिविडेंड बना करके देंगे, यानी कि 12 महीने साल के अंदर होते हैं और 12 ही स्टॉक मैंने कवर किए हैं, लेकिन स्टॉक दो से तीन बार तो ऑन एन एवरेज डिविडेंड देते ही हैं। तो यानी कि हर महीने आपको दो तीन बार दो तीन बार अलग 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 एंटिटी से डिविडेंड प्राप्त हो जाएगा। साथ ही साथ जो ये आपका पोर्टफोलियो है ये भी आपको सत्ताईस अट्ठाईस प्रतिशत की सी से आगे बढ़ते क्रम में नज़र आएगा। सारी की सारी चीज़ें भविष्य में ऑल सेट हो जाएंगी और ये हर जो स्टॉक मैंने आपको बताया है ये ऑल ओवर एक भी बहुत ज़्यादा रिस्की स्टॉक नहीं है। ऑल ओवर जो स्टॉक है अच्छे तरीके से जो है वेल मेंटेन्ड कंपनी है, प्रमोटर्स भी लाजवाब है और यहाँ पर कंसिस्टेंट तरीके से परफॉर्मेंस देती आई हैं, आगे भी देती हुई नज़र आ सकती हैं। यहाँ पर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही साथ वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना मत भूलना।